नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम सही जानकारी है वही प्रोवाइड की जाती है। हम बात करने वाले हैं आज कट ऑफ को लेके, आपकी क्या कट ऑफ रहेगी कि आपको जो आपका जो ड्रीम कॉलेज है, जो गवर्नमेंट कॉलेज है, वो आपको मिल जाए। इसके लिए आपको कितने नंबर की जो एक प्रकार से हम बोल सकते हैं कि आवश्यकता है, कितने नंबर आपके आ रहे होंगे तभी आपको गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिलेगा। तो इसको लेके हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। वैसे आपकी फाइनल आंसर की है वो अभी आने ही वाली है, आज या कल में आपकी फाइनल आंसर की रिलीज कर दी जाएगी। वैसे आपके आंसर की आ चुकी है और आपको इस चीज़ का पता चल चुका है कि भी हाँ हमारे नंबर है वो कितने बन रहे हैं। इसके अलावा आप सभी को बताया कि नेगेटिव मार्किंग इसमें थी और उस हिसाब से आपने जितने भी आपके जो क्वेश्चन गलत हुए हैं उस हिसाब से आपको अपने मतलब काट छाँट के आपने कर भी लिया होंगे कि भी हाँ हमारे इतने नंबर है वो बन रहे होंगे। तो अब हम बात कर लेते हैं कट ऑफ की कि भी कट ऑफ है वो कितनी जाएगी गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। तो आपको मैं मतलब जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी और एसटी मतलब सभी कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो बताने वाला हूँ। तो देखिए ध्यान से देखना आपको। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनरल की, ठीक है। तो जनरल की जो कट ऑफ जाने वाली है, जिसके लिए आपको गवर्नमेंट जॉब जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिलने वाला है, तो आपकी जो कट ऑफ रहेगी वो आप ये मान के चलो कि पाँच सौ पचानवे, पाँच सौ पचानवे से छह सौ दस आप ये मानो कि इसके बीच अगर आपके नंबर हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिलने वाला है। अगर हम एम्स की बात करें तो एम्स में बहुत ज़्यादा आपके नंबर हैं वो होने चाहिए। एम्स में लगभग अगर दिल्ली एम्स की अगर हम बात करें तो 640 प्लस आपके नंबर होंगे तभी आपको दिल्ली एम्स है वो मिलने वाला है, ठीक है। तो इसके अलावा जो दूसरे एम्स हैं वो भी मतलब आप 625 प्लस आपके अगर मानो तब जाके आपको एम्स है वो मिलेगा, बाकी आपको गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिल जाएंगे। पाँच सौ पचानवे से अगर 610 आपके जनरल कैटेगरी में आ रहे हैं तो आपको आराम से गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिल जाएगा। अच्छा, इसके अलावा जो जनरल में पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, जो हैंडीकैप्ड हैं, उनकी बहुत ही कम है, मतलब हैंडीकैप्ड जो भी हैं सभी की पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं सबकी बहुत ही कम रहने वाली है। 200 के आसपास अगर नंबर हैं आपके तो भी आपको आराम से गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिल जाएगा, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर हम बात कर लेते हैं ओबीसी की। ओबीसी और जनरल लगभग सेम सा ही रहता है, कोई ज़्यादा इसमें फ़र्क है वो नहीं आता। तो अगर आपके पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ नब्बे से मतलब 600 के आसपास हैं तो आराम से आपको गवर्नमेंट जॉब जो कॉलेज है वो मिल जाएगा आराम से। फिर हम बात कर लेते हैं ईडब्ल्यूएस की। ईडब्ल्यूएस की ओबीसी से भी कम है वो रहने वाली है। क्यों रहने वाली आप सभी को पता है, क्योंकि इनमें 10% अलग से कोटा है जिनमें केवल ईडब्ल्यूएस वाले ही जा।
कोई डाउट हो या कोई कंसेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड हो या जेईई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो, उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three easy step. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें।
अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट कर लें और Filo आपको 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट? इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है 220। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए। No sir, thank you. Thank you.
So guys it's simple, have any question then ask Filo. इस ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर लें
सकते हैं। तो इसमें अगर आपके 570 से 580 भी बन रहे हैं तो भी आपको आराम से जो कॉलेज है वो मिल जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज है वो आराम से मिल जाएगा, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर हम बात कर लेते हैं एससी की। एससी की देखो जो अपने ओबीसी है और जो यूआर है, जनरल है, इससे बहुत ही कम रहने वाली है। एससी की 530 आप मानो कि 530 से 540 के आसपास आप ये मान के चलो कि इसकी जो मेरिट है वो रहने, कट ऑफ है वो रहने वाली, इतने में आपको आराम से जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो मिल जाएगा। एसटी की और भी ज़्यादा कम रहेगी। एसटी की अगर आपके 490 से 500 भी हैं तो भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज है वो आराम से मिल जाएगा, कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। 490 से प्लस भी हैं तो आपको आराम से मिल जाएगा। तो ये तो हो गई expected Cut-off, ठीक है। तो ये आप ये मत मानना कि भी ये जो कट ऑफ है बता दी कि इससे मतलब इतने तो हमारे नहीं बन रहे, तो कोई टेंशन मतलब कोई मतलब उठा लेना आपने, टेंशन मत उठा लेना भाई, ठीक है। मेन चीज़ ये है, कट ऑफ है वो हो सकता है एक दो पाँच या दस नंबर ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन लगभग आप ये मान के चलो कि इतनी ही रहने वाली है। तो आपके कितने नंबर बन रहे हैं वो भी कमेंट में आपको।